प्रदेश में होने वाले फॉरेस्ट गार्ड भर्ती परीक्षा में धांधली के मामले में छात्र लगातार परीक्षा रद्द करने की मांग कर रहे हैं। वहीं मामले पर वन विभाग के प्रमुख जयराज का कहना है कि काफी समय बाद फॉरेस्ट गार्ड परीक्षा का आयोजन किया गया, लेकिन परीक्षा धांधली में अटक गई। फिलहाल विभाग आयोग के निर्देश का इंतजार किया जा रहा है।
देखिए, डेफिनेटली जो ये डिले हुआ हुआ है तो हमें तो सफ़र कर ही रहे हैं हम लोग, इसमें कोई दो राय नहीं है। बारह सौ पद बहुत ज़्यादा होते हैं, पर एक बात और भी समझनी है कि हर चीज़ के लिए बड़ी सारी प्रक्रियाएं होती हैं। कोर्ट में मामले उलझा है इसका, जब ये इसको करने की कोशिश की गई तो कोर्ट में लोग चले गए। अब कोर्ट में तो हम लोग के बस में फिर नहीं रह जाता है, है ना, और इसलिए टाइम लगता ही है उसमें, पर कोशिश की गई और फाइनली जो है अच्छा हुआ, एक एग्ज़ाम हो गया। अब आगे क्या होगा और कैसे होगा ये तो देखने वाली बात है।
तो छात्र परीक्षा निरस्त करने की मांग यहां पर की जा रही है क्योंकि इसमें धांधली देखने को मिली थी। तो विभाग फिलहाल आयोग के फैसले का इंतजार कर रहा है और जो कुछ फैसला यहां पर आता है उसी के तहत आगे की जो कार्रवाई है वो की जाएगी।